आज हम बात करेंगे कि ये जो तीस तीस तेईस तेईस पच्चीस पच्चीस का average दिखाती है गाड़ी है, क्या वो सच में बिल्कुल सही रहता है क्या? और साथ में जो हमारा सेकेंडरी bolero का डिस्प्ले होता है क्या वो सब में लग जाएगा? तो उसी के बारे में हम पूरी जानकारी लेंगे। ध्यान से वीडियो पूरा देखिएगा, बीच बीच में कहीं ना कहीं जानकारी आपको वो मिलेगी। मेरे से बा, बार बार यही क्वेश्चन आते थे कि जो हमारे जो टॉप मॉडल होता है bolero में, उसमें एक सेकेंडरी स्क्रीन लगा होता है, तो क्या वो हमारे में लग सकता है? जेड एल एक्स के अलावा जितने भी वेरिएंट bolero के आते हैं क्या उनमें लग सकता है? ये बहुत सारे क्वेश्चन आते थे। तो चलिए आज उसकी वर्किंग भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले वो जो सेकेंडरी स्क्रीन है उसमें आपको क्या दिखाता है, उसमें नई वाले में तो डी ई एफ और डी पी एफ दोनों का सिंबल दिखाता है, पर जो हमारी पुरानी वाली थी उसमें क्या दिखाता था, आपका डेट और टाइम दिखाता था, साथ में डिस्टेंस टू एम्प्टी, मतलब आपके टैंक है डीजल टैंक, उसमें कितना लीटर तेल है कि उससे लगभग आपकी गाड़ी कितना दूर जा सकती है, कितना बचा हुआ है। साथ में आपका average बताती है कि अभी कंटिन्यूअस आपकी गाड़ी कितना average लगभग अप्रॉक्स दे रही है। साथ में गियर बताती है कि कौन से गियर पर कब गाड़ी चल रही है। और साथ में
हमारे सेकेंडरी वाले डिस्प्ले में एक और इंफॉर्मेशन होती है जो कि हमारा ये बताता है कि गेट हमारा कौन सा खुला हुआ है। एक गाड़ी आती थी E S S special edition आता था, उसमें हमारे पांचों गेट का बताता था, लेकिन जो न्यू वाला कंटिन्यूअस जेड एक्स वाली जो गाड़ी आती थी उसमें सिर्फ फ्रंट गेट का बताता है। तो आप बताइएगा कि आपकी गाड़ी में क्या सभी गेट का बताता है कि फ्रंट वाले गेट का बस बताता है?
वो यहीं पे रहता है, जितना ये स्लॉट है सिर्फ इसी में इसी में रहता है। दो बटन होते हैं, उनसे आप एडजस्ट कर सकते हो कि आपको क्या देखना है क्या नहीं देखना है। एक से आप मोड एडजस्ट कर सकते हो, सेटिंग कर सकते हो। एक्चुअल में क्या होता है, जब भी आप स्कैनिंग करते हो किसी गाड़ी का या आप कभी भी वीडियो देखते हो ना, जब उसमें स्कैन करते हैं तो जैसे मान लीजिए जैसे ये मेरी गाड़ी 2014 है, तो 2014 उसमें लिखा जाएगा bolero 2014, फिर उसमें ये भी लिखा जाएगा कि मॉडल कौन सा है, एस एल एक्स है, एस एल ई है, जेड एल एक्स है। वो इसीलिए सॉफ्टवेयर में लिखा जाता है क्योंकि वो उसमें जितने फंक्शन है उस सॉफ्टवेयर में दिखेंगे। ऐसे ही जो जेड एल एक्स की गाड़ियां होती है उनमें ई सी यू से डायरेक्ट उनका कनेक्शन इस सेकेंडरी में रहता है, तो जो जो वो रीड करता है वो average कैसे रीड करता है, वो एक तरह से उसमें सॉफ्टवेयर रहता है और वो अंदाज़ा लगाता है। सॉफ्टवेयर के थ्रू एक अंदाज़ा सा लगता है कि इतने स्पीड में गाड़ी चल रही है तो लगभग इतने स्पीड से चल रही है तो हमारा इंजेक्टर लगभग इतना फ्यूल इंजेक्ट करता होगा, तो इस हिसाब से हमारी गाड़ी ये स्पीड में है तो इस स्पीड में लगभग हमारी गाड़ी पंद्रह का average देती होगी, बीस का average देती होगी। कभी कभी इन सॉफ्टवेयर में कंफ्यूजन भी हो जाता है, कभी कभी वो प्रॉपर वर्क भी नहीं करते हैं। तो मैं आपको दो तीन स्क्रीनशॉट दिखा दूंगा जिसमें तीस तीस का गाड़ी average दे रही। तो ऐसा नहीं है, जब आपको average पता करना होगा तो आपको टैंक टू टैंक ही पता करना चाहिए। अब गियर की बात करते हैं कि गाड़ी में गियर कैसे बताता है। वो आपके जो ईसीयू होता है वो देखता है कि हमारे जो आरपीएम है वो कितना है और हमारे गाड़ी की स्पीड कितनी है। आप कभी भी ध्यान दीजिएगा, जब आप क्लच दबाओगे ना तो आपको ये नहीं बताएगा कि आपको कौन से गियर पे गाड़ी चलाना है या चला रहे हो, वो नहीं बताता है। मतलब वो जब भी आप क्लच दबाओगे ना तब वो नहीं बताएगा कि आपको कौन सा गियर डालना चाहिए कौन सा गियर नहीं डालना चाहिए। जब आप क्लच पूरा रिलीज किए रहोगे तभी वो बताएगा। इसीलिए हमारे क्लच के ऊपर भी एक बटन होती है जो हमको बताती है हमारे ईसीयू को कि कब हमारा क्लच फुल्ली इंगेज है, कब हमारा क्लच फुल्ली फ्री है। तो उससे वो रेशो पता करता है हमारा ईसीयू, और उस ईसीयू रेशो पता करने के बाद वो फिर बताता है कि हमारी गाड़ी इस गियर पे है। जब जैसे स्विफ्ट हो गई, आपकी सुजुकी की गाड़ियाँ, हुंडई की गाड़ियाँ, आपकी जो गाड़ियाँ आ रही हैं वो गियर बताती नहीं है, वो सिर्फ इतना बताती है कि आपको अब कौन सा गियर लगाना चाहिए। कि मान लीजिए आप हाई आरपीएम पे चला रहे हैं तो रेशो चेक कर लेती है। मान लीजिए आपकी गाड़ी बीस का स्पीड चल रही है और आपके में आरपीएम दो हज़ार के ऊपर है तो बता देगा कि आपके में गियर रेशो कम है, तो आप उस गियर रेशो को बढ़ा दोगे। उसी तरह से और ज़्यादा रेप करेगी तो और ज़्यादा वो बताएगा कि नहीं आपको दो ती, तीसरे के अलावा आपको अब चौथे पे लगाना है। तो उस हिसाब से उस सॉफ्टवेयर के कारण हमारी गाड़ी में गियर का रेशो पता चलता है। ऐसे ही गाड़ी हमारा एम्प्टी टू फ्यूल बताती है। उसने डिटेक्ट कर लिया कि अभी आपके गाड़ी में लगभग इतने का average चल रहा है गाड़ी का, तो वो जितने भी बार्स आपके डिजिटल मीटर में उठे रहते हैं ना, उसी से वो अंदाज़ा लगाता है कि लगभग हमारे फ्यूल टैंक में इतना डीजल होगा। तो इस average से डिस्टेंस टू एम्प्टी मतलब इतनी दूर हमारी गाड़ी चल सकती है। वो कभी भी एक्यूरेट नहीं होता। कभी भी आप चेक करना, भगा के ज़्यादा तेज चलाओगे ना डिस्टेंस टू एम्प्टी वो धीरे धीरे कम होने लगता है, वो बताने लगता है। तो वो सिर्फ अंदाज़ा है। टाइम का क्या है, टाइम तो म्यूजिक में भी सिस्टम में भी दिख जाता है और कुछ नहीं। उसके लिए अलग से आपको फ्रंट की हार्डनेस बदलनी पड़ेगी, साथ में आपको जेडलेस का जो ईसीयू प्रोग्रामिंग होता है उसको चेंज करना पड़ेगा, तब जाके आपके में इंस्टॉल होगा। तो मेरे को एक चीज़ ज़रूर आप लोग बताइएगा, जिनके भी गाड़ी जेडलेक्स है वो लोग कि जब उनकी गाड़ी डिस्टेंस टू एम्प्टी बताती है तो जब भी डीजल का एक बार नीचे आ जाता है तो क्या अचानक से उसमें फ्लक्चुएशन होता है कि फ्लक्चुएशन अचानक से नहीं होता? ये आप पे मैं छोड़ता हूँ। क्या जैसे मान लीजिए चार बार है, अभी आपकी गाड़ी मान लीजिए दो ढाई सौ, मान लीजिए ढाई सौ किलोमीटर दिखा रही, लेकिन वहीं पे जैसे ही वो तीन बार आती है तो वो दो सौ तीस या दो सौ चालीस दिखाती है, अचानक से ड्रॉप करती है।
अभी न्यू गाड़ियों में एक चीज़ अच्छा हो गया है कि उसमें डीपीएफ का दिखाने लगा। डीपीएफ दिखाने से एक चीज़ अच्छा हो गया कि वो बता देता है कितने किलोमीटर्स पे। मैं इस साइड में आपको लगा दूंगा, उसमें बता देता है कि आपको इतने किलोमीटर। तो सेकेंडरी का देखिए फ़ायदा भी है, पर अगर कहा जाए तो S L E, S L X जो हमारे पुराने वाले थे, हाँ उनमें average का ज़रूर है कि आपको तो करेक्ट तो नहीं मालूम चलता, पर यह है कि लगभग अंदाज़ा तो मिल ही जाता है कि लगभग इतने किलोमीटर का लगभग average देते हुए। और हाँ, ये एक्यूरेट नहीं होता, ये आप ये समझो कि एक से डेढ़ किलोमीटर का लगभग अंतर रहता है, ज़्यादा भी हो सकता है। मतलब इतना मैं मिनिमम बता रहा हूँ, इतना तो रहता ही रहता है, ये मैं बहुत कम बता रहा हूँ। इससे कभी-कभी दो ढाई ढाई किलोमीटर का अंतर इस गाड़ी में average में पड़ जाता है। तो मेरे ख्याल से आपको पता चल गया होगा, मैंने जानबूझ के बड़ा वीडियो बनाने की कोशिश नहीं की। सेकेंडरी बार नहीं लगा सकते आप, उसकी प्रोग्रामिंग करनी पड़ेगी। प्रोग्रामिंग करोगे तो बहुत सारी दिक्कतें आएंगी, क्योंकि प्रोग्रामिंग में अगर जेडलेक्स की करोगे आप तो जेडलेक्स में बहुत सारे चीज़ें लगी रहती हैं, उसकी प्रोग्रामिंग करोगे अलग से हार्नेस होता अगर इसका तो फिर हाँ वो है ही नहीं। अगर क्लिप होता तो आप आराम से उसको कनेक्ट करके और प्रॉपर उसमें बना हुआ है आप वहाँ से जोड़ सकते थे। ऐसा भी नहीं है कि बहुत महंगा है, इक्कीस सौ बाईस सौ रुपये का है, इससे ज़्यादा महंगा नहीं है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि जब भी लो आप तो टॉप मॉडल लो, टेंशन ही ख़त्म कि इसमें ये लग सकता है, वो लग सकता है, वो लग सकता है, वो लग सकता है हमेशा। और इसमें वैसे भी बहुत कम फंक्शन आते हैं। तो इसी नोट पे अगली वीडियो में मिलते हैं। नमस्कार।